Hi, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि CNC shares हमें कैसे सेल करने हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब कीजिए and press the bell icon to never miss an update. तो आइए देखते हैं कि CNC shares हमें कैसे सेल करने हैं। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी एक शेयर लेके रखा है, उसके लिए हमें यहाँ पे पोर्टफोलियो में जाना पड़ेगा। नीचे पोर्टफोलियो में जाएंगे, आप देखोगे यहाँ पे आईटीसी होल्डिंग CNC, ठीक है। यहाँ पे मैंने एक शेयर लेके रखा है CNC में। हमें सिंपली इसको क्लिक करना है। फिर आप देखोगे यहाँ पे एग्जिट ऑप्शन, हम एग्जिट पे जाएंगे। अगर आपको करंट मार्केट प्राइस पे ही बेचना है, तुरंत बेचना है, तो आप सिंपली यहाँ पे स्वाइप कर सकते हैं, ठीक है। आप यहाँ से स्वाइप करोगे तो ये करंट मार्केट प्राइस पे आपका शेयर बेच देगा। अगर आपको लिमिट सेट करनी है कि मुझे, जैसे अभी हमारा प्राइस चल रहा है टू ट्वेल्व पे, पर आपको यहाँ पे लिमिट सेट करनी है कि ये अगर नीचे गिरेगा टू टेन पे, तब मुझे यहाँ से स्क्वायर ऑफ करना है। तो अगर आपको ऐसा स्टॉप लॉस सेट करना है तो आप लिमिट पे भी सेट कर सकते हैं या फिर एस एल एम पे भी सेट कर सकते हैं, ठीक है। दोनों भी सेम ही काम करेगा। अब हम करते हैं एस एल एम पे ही सेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे अगर मैं सेट करूँगी टू टेन पे, राइट, ये टू टेन पे मैंने सेट किया और इसको कर लिया मैंने एग्जीक्यूट, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखेंगे हम नीचे ऑर्डर सेक्शन में, ऑर्डर सेक्शन पेंडिंग, तो यहाँ पे आप देखोगे आईटीसी का सेल टू टेन पे। अब ये टू टेन पे आएगा तब ये ट्रिगर हो जाएगा, राइट। तो ये काम करेगा हमारा ऐसा ऐसा स्टॉप लॉस। अगर मुझे इसको डायरेक्ट से, अगर आपको इसको मॉडिफाई करना है तो आप इसको मॉडिफाई भी कर सकते हो, S L M S regular order, और यहाँ पे आप स्टॉप लॉस आपका यहाँ से चेंज भी कर सकते हो, ठीक है। पर अगर मुझे इसको कैंसिल करना है तो आप सिंपली इसको क्लिक कीजिए, फिर कैंसिल वन ऑर्डर, येस, तो ये हो गया हमारा कैंसिल। अगर मैं वापस पोर्टफोलियो में जाऊँ, यहाँ पे आप देखोगे अब हम वापस आ गए हमारे पोर्टफोलियो में। आप देखोगे ये आईटीसी शेयर अभी भी सेल नहीं हुआ है क्योंकि हमने स्टॉप लॉस लगाया था एंड वो हमने खुद ने ही कैंसिल कर दिया, राइट, वो हिट नहीं हुआ था। अब अगर आपको यहाँ से एग्जिट करना है, अगर करंट मार्केट प्राइस पे एग्जिट करना है, आप सिंपली एग्जिट करोगे, यहाँ से मैं इसको करूँगी स्वाइप, तो ये हो गया स्क्वायर ऑफ और ये हो गया हम एग्जिट, राइट। तो यस, अगर आपको तुरंत एग्जिट करना है तो आप स्वाइप करोगे, एंड अगर आपको स्टॉप लॉस यूज़ करना है, स्टॉप लॉस स्टॉप लॉस लगाना है तो आप S L, S L M कोई भी लगा सकते हो, राइट। लिमिट या फिर एस एल एम या फिर एस एल ऑर्डर भी आप प्लेस कर सकते हो यहाँ पे। सो, ये हो गया हमारे स्टेप्स CNC सेल करने के। अगर आपको कोई क्वेश्चंस है आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं आपको आंसर करूंगी। तो अगर आपको पसंद आया होगा ये मेरा ये वीडियो तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, एंड मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक कीप लर्निंग एंड बाय।